वेलकम दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि बहुत से लोगों का मेरे पास में यही सवाल आता है, यही क्वेश्चन आता है कि सर हमारी वाइफ ने हमारे ऊपर डोरी लेने का केस किया है, डोरी की डिमांड का केस किया है, हमने उनसे डोरी ली है, ये उन्होंने केस किया है, तो क्या हम भी वाइफ के ऊपर डोरी देने का केस कर सकते हैं क्या? वो किस तरीके से कर सकते हैं? सर हमने सुना है कानून में ये भी प्रावधान है कि हम भी उसके ऊपर डोरी देने का केस कर सकते हैं, तो वो किस तरीके से कर सकते हैं? तो यहाँ पे मैं एक एडवोकेट होने के नाते पूरी रियल प्रोसीजर बताऊंगा, इस वीडियो के अंदर क्लियर करूंगा कि अगर आप गलत तरीका अपनाते हैं, अगर वाइफ के ऊपर डोरी देने का केस आप करते हैं और इसमें अगर आप एक रास्ता भटक जाते हैं, गलत तरीका अपना लेते हैं, तो यहाँ पे हस्बैंड को बिल्कुल भी फायदा नहीं मिलेगा, केवल हस्बैंड का पैसा और समय बर्बाद होगा अगर वो डोरी देने का केस वाइफ के ऊपर करता है या फिर वाइफ के मायके वालों पर करता है, तो यहाँ पे हस्बैंड को फायदा नहीं मिलेगा। मैं एक तरीका बताऊंगा, उस तरीके को अगर हस्बैंड यूज करता है, उस तरीके से अगर वो डोरी देने का केस वाइफ या वाइफ के मायके वालों पर करता है, तो यहाँ पे 101% उसको फायदा भी मिलेगा और वाइफ को 101% जेल की हवा भी खानी पड़ेगी, वाइफ के मायके वालों को भी खानी पड़ेगी कि उन्होंने डोरी दी है, उन्होंने दहेज दिया है। तो कौन सा तरीका है, बिल्कुल रियल प्रोसीजर इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। एक एडवोकेट होने के नाते प्रैक्टिकली पूरी जानकारी दूंगा, क्योंकि मुझे पूरा प्रोसीजर पता है, कोर्ट में क्या होता है क्या नहीं होता है, किस तरीके से केस को डील किया जाता है और किस तरीके से सक्सेस मिलती है। तो बिल्कुल अंत तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, पूरी जानकारी आपके समझ में आ जाएगी। उससे पहले बता दूं, इस चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe भी कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। और मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया, अपॉइंटमेंट लेकर मेरे से बात कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि जो मेरे पास में क्वेश्चन आता है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे जानकारी दे देता हूँ कि dowry prohibition act 1961 का सेक्शन 3 ये कहता है कि अगर कोई दहेज लेता है तो दहेज देने वाला भी अपराधी होगा, यानी कि दहेज लेने वाले के साथ में दहेज देने वाला भी अपराधी होता है। ये बात इस सेक्शन के अंदर कही गई है। और यही मेरे पास में क्वेश्चन आता है, लोगों का यही सवाल रहता है कि सर हमारी वाइफ ने हमारे ऊपर कंप्लेंट करवाई है, एफआईआर करवाई है, उसने ये बातें लिखवाई है कि हमने हस्बैंड या हमारे ससुराल वालों को इतना केस दिया है, इतना आभूषण दिया है, इतना दहेज दिया है, और यहाँ पे वो बोलती है कि ये डिमांड भी कर रहे हैं और हमने इनको इतना दे भी दिया है। तो यहाँ पे वो देने की बात कर रही है, यानी कि वो दहेज देने की बात कर रही है, तो दहेज देना एक कानूनी अपराध है, तो हम भी उसके ऊपर केस कर सकते हैं।
तो यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि इसी एक्ट के dowry prohibition act 1961 का सेक्शन 7 ये भी कहता है कि जो कंप्लेंट करता होता है, जो कंप्लेंट दर्ज करवाता है, जो एग्रीव पर्सन होता है, उसके ऊपर ये लॉ लागू नहीं होगा, ये कानून लागू नहीं होगा, ये दहेज देने का जो केस है ये उसके ऊपर नहीं लगेगा, ये उसके ऊपर नहीं लगेगा। अगर ऐसा हो गया तो यहाँ पे एक साइड से तो वाइफ हस्बैंड के ऊपर डोरी का केस करती है, दूसरी साइड से हस्बैंड वाइफ के ऊपर केस करेगा डोरी देने का और वो करेगी डोरी लेने का। तो इसी क्रम में दोनों को पनिशमेंट मिलेगी, इसी क्रम में दोनों को सजा होगी। तो इस कानून का फिर क्या फायदा हुआ? तो ये कानून तो लागू ही नहीं होगा, ये कानून आगे चलेगा ही नहीं। अगर वाइफ के साथ में रियल में डोरी की डिमांड की जाती है और फिर भी अगर वो उसके ऊपर हस्बैंड के ऊपर केस करती है कि इन्होंने हमसे डोरी भी ली है और अब डोरी की डिमांड भी कर रहे हैं, और फिर वापस हस्बैंड उसके ऊपर ही केस करता है कि इन्होंने हमें ये डोरी दी है या फिर ये एक्सेप्ट कर रही है कि हमने इनको इतनी डोरी दी थी, तो इस तरीके से दोनों आपस में केस करते रहेंगे, आपस में केस करते रहेंगे, तो इस कानून का फिर क्या फायदा हुआ? तो ये dowry prohibition act के सेक्शन 7 में कहा गया है कि जो एग्रीव पर्सन है जिसने कंप्लेंट दर्ज करवाई है उसके ऊपर दहेज देने का केस नहीं लगेगा। तो ये बात यहाँ पे क्लियर हो गई होगी। तो ये आपके माइंड के अंदर अगर ये ख्याल है, ये आपका जो क्वेश्चन है कि हमारी वाइफ ने हमारे ऊपर दहेज लेने का केस किया है कि हमने इनको इतना दहेज वगैरह दिया है तो हम भी वाइफ के ऊपर दहेज देने का केस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं कि आप उसके ऊपर दहेज देने का केस नहीं कर सकते हैं, इस तरीके से नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपनी वाइफ के ऊपर दहेज देने का केस कर सकते हैं। वाइफ के साथ में उसके मायके वालों के ऊपर भी ये केस लागू होता है। तो यहाँ पे मैं तरीका बता देता हूँ। इसमें आपको ये करना है कि आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है। जो करेगा जो थर्ड पर्सन करेगा, थर्ड पर्सन मतलब जो आपके रिश्तेदार या फिर पड़ोसी या फिर अन्य कोई संगठन है, वो ये कदम उठा सकता है। वो इस तरीके से उठा सकता है कि जैसे कोई रिश्तेदार है, वो आपकी शादी के अंदर गया है और उसको ये पता चला है कि इतना इन्होंने दहेज दिया है, तो ये एक दहेज देना अपराध हो गया है। तो यहाँ पे जो थर्ड पर्सन जो रिश्तेदार है वो उसके ऊपर केस कर सकता है, वो केस करवा सकता है कि इन्होंने इस कानून के लागू होते हुए इतना दहेज दिया है, इतना दहेज दिया है। तो वो थर्ड पर्सन इसमें वो केस के लिए पार्टिसिपेट हो सकता है, वो केस करवा सकता है। या फिर आपका कोई पड़ोसी है वो केस करवा सकता है कि ये जो वाइफ है, जो हमारे पड़ोस की जो वाइफ है, ये बार बार मतलब धमकी वगैरह देती रहती है कि मैं तेरे को इस केस के अंदर फंसा दूंगी, इस तरीके से मैं तेरे को उलझा दूंगी, इस केस के अंदर मैं तेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दूंगी। तो जो पड़ोसी है वो इस घटना को देखता रहता है, वो ये इस घटना को देखता रहता है। तो यहाँ पे जो वो गाली गलौज निकालती रहती है हस्बैंड को, उसके जो सास ससुर है उनको, जो वाइफ है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे वो पड़ोसी उस एक्टिविटी को देखता रहता है और यहाँ पे वो वाइफ है जो बार बार धमकी भी देती रहती है कि मैं तेरे को इस दहेज के केस में फंसा दूंगी, इस तरीके से मैं तेरी ज़िंदगी वगैरह बर्बाद कर दूंगी। तो यहाँ पे जो पड़ोसी है वो ये केस कर सकता है कि यहाँ पे बिल्कुल हम इसकी शादी के अंदर गए थे तो इन्होंने इतना दहेज वगैरह दिया था और यहाँ पे अभी ये धमकी वगैरह देती रहती है कि मैं तेरे को इस तरीके से फंसा दूंगी। तो यहाँ पे जो थर्ड पर्सन वो पड़ोसी है वो यहाँ पे दहेज देने का केस उसके ऊपर कर सकता है, जो वो पड़ोस की वाइफ है उसके ऊपर वो कर सकता है। तो यहाँ पे जो थर्ड पर्सन है वो ही इसमें पार्टिसिपेट हो सकता है केस करने के लिए, या फिर कोई एनजीओ है वो इसमें पार्टिसिपेट, या फिर कोई संगठन है वो इसमें पार्टिसिपेट हो सकता है, वो ये थर्ड पर्सन आके ही दहेज देने का केस कर सकता है। डायरेक्टली कभी भी हस्बैंड उस वाइफ के ऊपर केस नहीं कर सकता है कि उन्होंने हमको इतना दहेज वगैरह दिया है, या फिर उन्होंने इस कंप्लेंट के अंदर स्वीकार किया है, या फिर ये बातें लिखवाई है कि हमने इनको इतना दहेज वगैरह दिया है, इतना आभूषण दिया है और ये आइटम दिया है, ये सब बातें ये कंप्लेंट के अंदर लिखवा रहे हैं, तो हम इसके ऊपर दहेज का केस कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर ऐसा हो गया तो यहाँ पे बिल्कुल काउंटर केस चलते रहेंगे, एक साइड से तो वाइफ केस करेगी, एक साइड से हस्बैंड केस करेगा और ये प्रक्रिया चलती रहेगी। इस कानून का किसी को भी कोई भी फायदा नहीं मिलेगा। तो बिल्कुल इस केस का तभी फायदा मिलेगा जब कोई थर्ड पर्सन बीच में आके और वो ये केस करता है कि इन्होंने इतना दहेज दिया है, इन्होंने इतना दहेज दिया है, इस कानून के होते हुए भी दहेज दिया है। तो dowry prohibition act 1961 के सेक्शन 3 के अनुसार 5 वर्ष तक की सजा का प्रावधान किया गया है। इसमें 5 वर्ष तक की सजा होती है, साथ में जुर्माना होता है। कोर्ट अगर चाहे तो सजा और जुर्माना दोनों दे सकती है, ये कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। तो इसमें 5 वर्ष तक की जेल हो सकती है वाइफ और वाइफ के मायके वालों को। तो इस तरीके से इसमें प्रोसीजर चलता है। अगर इस तरीके से अगर आप अप्लाई करते हैं, वाइफ के ऊपर केस करवाते हैं, अगर रियल में वाइफ ने आपके साथ में गड़बड़ी की है, आपके ऊपर फॉल्स एलिगेशन लगाए हैं या फिर लगाने वाली है, वो बार बार धमकी देती है, तो इस तरीके से ये दहेज देने का केस होगा। और यहाँ पे मैं एक बार और क्लियर कर देता हूँ कि जो थर्ड पर्सन है, जो थर्ड पर्सन अगर आकर इंटरफेयर करता है अगर इन दोनों पार्टीज के बीच में, और वो यह बोलता है या फिर वो यह केस करता है कि बिल्कुल इस मैरिज के अंदर यह डॉरी दी गई है, ये दहेज दिया गया है, और साथ में वो यह बात भी क्लियर कर देता है कि बिल्कुल जो वाइफ है ये फॉल्स एलिगेशन के लिए धमकियां देती रहती है, वो गाली गलौज निकालती रहती है, जो उसकी एक्टिविटी है, जो उसका व्यवहार है, वो यहाँ पे कोर्ट में क्लियर कर देता है। जो पड़ोसी या फिर विटनेस कोई भी है, जो थर्ड पर्सन है, जो थर्ड पार्टी है या फिर कोई रिश्तेदार है, वो बिल्कुल कोर्ट में क्लियर कर देता है। तो यहाँ पे dowry prohibition act 1961 के सेक्शन 3 के साथ में IPC की अनेक धाराएं, जैसे IPC 504, 506 गाली गलौज धमकी, ये मतलब अनेक धाराएं और भी लग सकती है जिसमें वाइफ को पाँच वर्ष या फिर अधिक भी सजा हो सकती है। तो इस तरीके से उनको पनिश किया जा सकता है अगर रियल में यहाँ पे वाइफ की गलती है। ये कानून तब लागू होगा, ये केस तब होगा जब रियल में अगर वाइफ की गलती है और हस्बैंड की यहाँ पे गलती नहीं है, तब ये कानून लागू होता है, तब इस कानून का फायदा मिलता है। बिना वजह इस कानून का कभी भी उपयोग में नहीं करना चाहिए। इस कानून का अगर उपयोग लेना है तो रियल में अगर किसी के साथ में ये इस तरीके की घटना होती है तभी ये कानून काम करता है। अदरवाइज अगर कोई फॉल्स एलिगेशन लगाता है तो उसको यहाँ पे पनिशमेंट मिल सकती है, उसके ऊपर ही वापस केस बन सकता है, 420 का केस भी बन सकता है। तो यहाँ पे बिल्कुल सोच समझ के इस केस का बिल्कुल उपयोग करना चाहिए। जिनके साथ में अगर रियल में ऐसी घटना होती है, वाइफ फॉल्स तरीके से हस्बैंड हस्बैंड को रिलेटिव को फंसाने के लिए उसके ऊपर ये केस कर देती है, डोरी का केस कर देती है, डोरी लेने का केस कर सकती है या फिर कर देती है। तो यहाँ पे वो जो हस्बैंड है वो भी डोरी देने का केस इस तरीके से कर सकता है अगर रियल में उसके साथ में ऐसी घटना हुई है, फॉल्स तरीके से वाइफ ने उनको फंसाया है, तभी इस कानून का फायदा मिलेगा। तो पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और लोगों को भी इस जानकारी का पता चल सके। और अभी भी अगर कोई बात आपके समझ में नहीं आई है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, अपॉइंटमेंट लेकर मेरे से डायरेक्ट कॉल के ऊपर बात कर सकते हैं और अपनी लीगल प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।